आपको आमिर खान की फिल्म तीन Idiots याद है? साल 2009 में रिलीज हुई इस फिल्म में आमिर खान एक छात्र बने हैं। एक सीन में वो अपने कॉलेज के डीन बोमन ईरानी से पूछते हैं कि अंतरिक्ष में चलने वाला पेन अगर लाखों रुपए खर्च करके बनाया गया था तो फिर पेंसिल का इस्तेमाल क्यों नहीं कर लिया गया जो सस्ती होती है और लिखने के काम भी आती है। उस वक्त डीन ने उत्तर नहीं दिया था, पर फिल्म के क्लाइमैक्स में बताया था कि पेंसिल का प्रयोग क्यों नहीं किया जा सकता। वो एक फिल्म थी, इस वजह से उसमें बताई गई बातों पर पूरी तरह यकीन नहीं किया जा सकता। हाल ही में किसी ने जब ये सवाल सोशल मीडिया पर पूछा तो इसकी चर्चा फिर होने लगी। इस वजह से हमने सोचा कि आपको विश्वसनीयता से बताएं कि आखिर इस सवाल का जवाब क्या है। तीन Idiots फिल्म में भी ये सवाल आमिर खान के किरदार रैंचो ने पूछा था। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म कोरा पर अक्सर लोग अपने सवाल पूछते हैं और आम लोग उनके जवाब देते हैं। हाल ही में किसी ने पूछा, स्पेस में पेंसिल क्यों नहीं प्रयोग में लाई जाती है? सवाल तो वही है जो फिल्म में पूछा गया था। अंतरिक्ष से जुड़ी बातें और वहाँ के तमाम पहलू इंसानों के लिए जादुई है। आम आदमी अंतरिक्ष के बारे में उतना ही जानता है जितना वो वैज्ञानिकों से सुनता है। इस वजह से उसके लिए स्पेस से जुड़ी कोई भी चीज पहेली जैसी है। जब इस पहेली का हल फिल्म में मिला तो बेशक लोगों ने उस पर यकीन कर लिया। तो क्या सिनेमा में सही बताया गया था? उसका जवाब देने से पहले चलिए आपको बताते हैं कि लोगों ने क्या उत्तर दिए हैं जो काफी रोचक लग रहे हैं। अनुज कुमार जायसवाल नाम के शख्स ने कहा, भाई थ्री Idiots में बताया तो था कि स्पेस में जीरो ग्रेविटी होती है, सभी चीजें यहाँ वहाँ उड़ती रहती हैं, कहीं पेंसिल की नोक किसी की आंख में न चुभ जाए, इसलिए पेंसिल का वहाँ उपयोग नहीं होता। साथ ही नासा ने भी इस बात की पुष्टि की है कि उन्हें पेंसिल के लिए एक विकल्प चाहिए था, क्योंकि पेंसिल की लीड आसानी से टूट सकती है और हवा तैर सकती है, जिससे अंतरिक्ष यात्रियों और अंतरिक्ष यान पर संवेदनशील इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए खतरा पैदा हो सकता है। अंतरिक्ष यात्री भी उन्नीस सौ उनहत्तर से स्पेस पेन का इस्तेमाल कर रहे हैं। अब ये तो लोगों के जवाब है। चलिए आपको विश्वसनीय सोर्स से बताते हैं कि असल जवाब क्या है। नासा की रिपोर्ट के अनुसार फिल्म में जो बताया गया वो सही था। नासा नहीं चाहता था कि स्पेस में पेंसिल का प्रयोग हो, क्योंकि लेड टूटकर किसी की आंख में घुस सकता था या किसी यंत्र में जाकर उसे खराब कर सकता था। इस वजह से साल उन्नीस सौ उनहत्तर से अंतरिक्ष।